दोस्तों, आज के Is Video Me हम जानेंगे कि अगर SBI Bank से हमारे पास जो टेक्स्ट मैसेज आते हैं, यानी हमारे खाते में कोई भी ट्रांजैक्शन होता है किसी भी प्रकार का, तो हमारे पास एक बैंक की तरफ से मैसेज आता है। अगर वो मैसेज आना बंद हो जाए तो हम किस तरह से जो है उस मैसेज को वापस जो है Activate कर सकते हैं। तो यही मैं आपको Is Video में कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा कि किस तरह से आप घर बैठे ही अपनी SBI YONO app के द्वारा इस मैसेज को जो है वापस Activate करके सकते हो। फिर आपके पास जो जैसे आपका मैसेज Activate हो जाएगा तो आपके पास फिर हर ट्रांजैक्शन का जो है मैसेज आने लग जाएगा। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ।
SMS को Activate करने के लिए आपको सबसे पहले आपने जो फ़ोन में जो ऐप इंस्टॉल कर रखी है SBI YONO की, उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इसमें जो फर्स्ट में जो लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है, लॉगिन वाले ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। अभी इसमें दो ऑप्शन आपको शो होंगे, एम पिन और यूजर आईडी। अगर आपने अपनी एम पिन सेट कर रखा है तो आप एम पिन से लॉगिन हो सकते हो, या आपने अगर यूजर आईडी और पासवर्ड से सेट कर रखा है तो अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के जो भी है दोनों में से आप इसमें इंटर हो जाना है। सबसे पहले ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऐप में आप देखोगे कि इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल होके शो हो जाएगा। तो इसमें हमारे को अभी SMS Activate करने के लिए लेफ्ट साइड में देख सकते हो तीन जो मेनू बने हुए हैं डॉट, उनके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही इतने सारे ऑप्शन जो है हमारे सामने खुल के शो हो जाएंगे। तो इसमें से और भी कई ऑप्शन है, इनका भी आप जो है यूज कर सकते हो, परंतु हमारे को SMS Activate करना है। तो SMS Activate करने के लिए नीचे एक सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस सर्विस रिक्वेस्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपके सामने ढेर सारे ऑप्शन जो है खुल के शो हो जाएंगे। इनमें आप और भी जो है ऑप्शनों पर क्लिक करके और इसका फ़ायदा उठा सकते हो, परंतु SMS हमारे को Activate करने के लिए जो अकाउंट का ऑप्शन दिया हुआ है, अकाउंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर फिर कई ऑप्शन है, जैसे जो भी आपको और भी आप जो इनमें से भी यूज कर सकते हो। SMS Activate का सबसे पहला Activate SMS alerts, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही जो है प्लीज़ सेलेक्ट अकाउंट, यानी सबसे पहले आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और आपका जो अकाउंट है, अकाउंट को आपको सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका सेविंग अकाउंट इसके साथ में लिंक होगा तो वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद देखो ऑल SMS alert Activate, आपको Activate करना है तो Activate, या आपको जो है डीएक्टिवेट करना है तो डीएक्टिवेट आप जो है कर सकते हो। तो मेरे को इसमें जो है SMS alert जो है Activate करना था, मैं Activate वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दिया हूँ। अगर दोस्तों आपको डीएक्टिवेट करना हो तो आप यहाँ से जो है अपने SMS की फैसिलिटी को डीएक्टिवेट भी कर सकते हो। तो यहाँ मतलब योनो SBI का यूज करके आप बड़ी ही आसानी से जो है इसको जो है यूज कर सकते हो।
नेट बैंकिंग के द्वारा भी आप जो है एसएमएस को एक्टिवेट और डीएक्टिवेट की फैसिलिटी है, परंतु ये योनो एसबीआई में बहुत ही इजी है, क्योंकि एसएमएस आना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हमारे फ़ोन में जो भी ट्रांजैक्शन होगा, पैसे चाहे डिपॉजिट हो, चाहे एसएमएस चार्ज हो, चाहे पैसे कहीं से आने हो, तो हमारे पास अगर हमारा S SMS facility activate होगी तो हमारे पास एसएमएस आएगा और उससे हमारे को पता चल जाएगा कि हमारे अकाउंट में ये ये ट्रांजेक्शन हुआ है। अगर एसएमएस Activate नहीं होगा तो हमारे को कुछ भी अकाउंट से रिलेटेड कुछ भी इंफॉर्मेशन मिलेगी नहीं। तो ये करने के बाद आप नीचे देख सकते हो दो ऑप्शन है, बैक और सबमिट का, तो आपको सबमिट कर देना है। आपका जो एसएमएस है वो एक्टिवेट हो जाएगा और जो बैंक की तरफ से आपके पास एसएमएस आने लग जाएंगे। फिर भी कुछ नहीं समझ में आ रहा हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thank you.
Dosto video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.